नमस्कार दोस्तों, जब से Russia-Ukraine war हुआ है तब से आप लोग एक चीज ऑब्जर्व कर रहे होंगे कि Russia को कहीं ना कहीं आइसोलेट करने की कोशिश की जा रही है ओईसीडी कंट्रियों द्वारा, यूरोपियन यूनियन द्वारा, NATO द्वारा, इवन जी सेवन देशों द्वारा भी, चाहे वो ऑयल प्राइस कैप लगा के हो, चाहे वो सैंक्शन लगा के हो, या फिर भारत जब तेल ले तो भारत को डरा के हो। अलग अलग तरीकों से कहीं ना कहीं Russia को आइसोलेट करने की कोशिश की जा रही है। कुछ प्लान सक्सेसफुल रहे और कुछ प्लान भारी रूप से अनसक्सेसफुल रहे। एक नया प्लान जो है वो रिसेंटली आया, जहां पर एक NATO देश जिसका नाम है Iceland, उसकी फॉरेन मंत्रालय द्वारा ये एडवाइजरी निकाली गई। इस एडवाइजरी को आप डायरेक्ट समझ नहीं पा रहे होगे कि क्योंकि ये Iceland की भाषा में, पर इसी को मैं इंग्लिश में कन्वर्ट करता हूं तो यहां पर आप क्लियरली देख पा रहे हो कि Iceland ने अपनी Embassy को Russia में बंद कर दिया है। और यह भी कहा है इस एडवाइजरी के अंदर कि इवन Russia की जो Embassy Iceland में है, Russia चाहे तो उसे बंद कर दे या फिर उसे स्केल डाउन कर दे। 1953 के बाद पहली बार Iceland द्वारा इस तरीके का step Russia के खिलाफ लिया गया। एक NATO देश जिसने कोल्ड वॉर के दौरान में इस तरीके का step नहीं लिया, वो कोल्ड वॉर के बाद इस तरीके का step ले रहा है। तो ऐसा तो क्या कारण हो गया जिसकी वजह से Russia के ऊपर इस तरीके के एक्शन जो है वो लिए गए और कैसे ये Russia को आइसोलेट कर सकता है, उन सारी चीजों को मैं Shubhendra Singh Chouhan इस सेशन के अंदर डिस्कस करूंगा। बट उसके पहले दोस्तों, आप लोग मेरे साथ में एसआरसी टेन टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको यहाँ मिल जाता है। इसके अलावा अग्निपथ बैच, एक ऐसी बैच जहां पर इंडिया के टॉप एजुकेटर आपको पढ़ाते हैं, एक ऐसी बैच जहां पर सिर्फ टॉपर्स जो हैं वो निकले हैं, एक ऐसी बैच जहां पर सबसे सस्ता यूपीएससी का कोर्स, सबसे किफायती कोर्स आप लोगों को मिलता है, एक ऐसा कोर्स जिसके अंदर आपकी कंप्लीट यूपीएससी की प्रिपरेशन कराई जाती है, टेस्ट सीरीज दी जाती है, स्टडी मटेरियल दिया जाता है, यानी कि इसके बाद में आपको अलग से कुछ भी खरीदने की जरूरत नहीं है एक्सेप्ट your optional. Optional को छोड़ के सी सेट हो, एथिक्स हो, सब कुछ यहां पे कवर कराया जाएगा। अब आप कहोगे कि सर इतना सारा कवर करा रहे हो तो बहुत ही महंगा होगा, नहीं, केवल चौदह हजार रुपए का ये सब्सक्रिप्शन है, पर यहां पर भी आप एस आर सी टेन कोड का यूज करोगे तो उसके बाद में आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे में हो जाएगी। ये उतनी प्राइस है जितना होम ट्यूटर लेता है आपके घरों के अंदर आने में महीने का, उतने में कंप्लीट यूपीएससी की तैयारी। ये महीने का नहीं है, ये कंप्लीट तैयारी का है। तो जाओ सब्सक्राइब करो, एस आर सी टेन कोड का प्रयोग करो, नीचे लिंक मैंने जो है वो पिन करा रखी है। याद रखना, केवल एस आर सी टेन कोड का यूज करने के बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर आप हिंदी मीडियम से हो, घबराओ मत, बोध कोर्स जो है वो शुरू कर दिया जाएगा पंद्रह जुलाई से। आप इसके अंदर भी अपने आप को एनरोल कर सकते हो, लिंक जो है वो मैंने नीचे पिन करा दी है। अग्निपथ टू बैच के लिए एक और बात याद रखना कि ये सोलह जून से शुरू होगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, समझने का प्रयास करते हैं कि और क्या-क्या यहां पर हम लोगों को देखने को मिल रहा है। तो देखो, मैप के ऊपर पहले बात कर लेते हैं कि रिसेंटली आप यूपीएससी के अंदर देख रहे हो कि हर साल दो या तीन क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं जो वर्ल्ड मैप बेस्ड है, ऐसी जगहों से रिलेटेड है जो न्यूज में रही है। तो Iceland आपको यहां पर देखने को मिलता है, Reykjavík इसकी राजधानी है। ये जो Iceland है इसके द्वारा 1949 के अंदर NATO को ज्वाइन किया गया था, यानी कि Iceland one of the founder member था NATO देशों का। NATO देश कौन से हैं तो ये आपकी नजरों के सामने NATO देश जो है वो आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। याद रखना कि यहां पर स्विट्जरलैंड और ऑस्ट्रिया NATO का भाग नहीं है, और स्विट्जरलैंड ना तो NATO का भाग है ना ही यूरोपियन यूनियन का भाग है। अब हुआ कुछ ऐसा कि NATO बनी थी 1949 के अंदर एक मिलिट्री अलायंस के रूप में, जहां पर यह था कि article 5 के तहत NATO के अंदर article 5 था, और उस article 5 के तहत अगर किसी भी NATO देश के ऊपर आक्रमण होता है तो वो मान लिया जाएगा बाकी पूरी NATO के ऊपर आक्रमण हो गया है। ऐसी कंडीशन में पूरी NATO जो है वो एक दुश्मन के खिलाफ लड़ने लग जाएगी। 1949 के अंदर इसमें Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherland, Norway, Portugal, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट्स शामिल थे। और ये जो पूरी अलायंस बनाई गई थी ये सोवियत यूनियन के खिलाफ बनाई गई थी। इसके अंदर क्या है, ये एक मिलिट्री अलायंस है। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं कि अगर मान लो Iceland के ऊपर Russia आक्रमण करता है तो बाकी देशों को लगेगा कि ये आक्रमण हम सब पे हुआ है और बाकी सारे देश भी Iceland की मदद करने Russia के खिलाफ पहुंच जाएंगे। इस तरीके की ये NATO अलायंस है, ठीक है। तो ये NATO अलायंस उस समय पे हुई थी, उसके बाद में कई सारे देश जो है वो NATO के अंदर जुड़े थे। 1966 के अंदर हम लोगों को देखने को मिला था कि फ्रांस जो है वो मिलिट्री कमांड से अपने आप को बैक ऑफ कर गया था, बाद में 2009 में वापस से इंक्लूड हो गया था। स्वीडन और फिनलैंड ने NATO के अंदर इंक्लूड करने होने की बात की है, एप्लीकेशन वगैरह डाली है, पर अभी तक वो एक्सेप्ट नहीं हुई है, अभी तक ये NATO का भाग नहीं हुआ है। ब्रुसल बेल्जियम के अंदर इस NATO का हेडक्वार्टर है। NATO क्यों बनी थी तो उसके दो कारण हैं। एक है पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव, पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव है क्योंकि कोल्ड वॉर का समय था, उस समय पे सोवियत यूनियन को टैकल करना था, तो इस कारण से यूएस द्वारा ये NATO अलायंस जो है वो बनाई गई थी सोवियत यूनियन को कंट्रोल करने के लिए। जो यूएस से रिलेटेड या उसकी क्लोज कंट्री थी उसको उसने NATO में जोड़ा था। वहीं दूसरी तरफ ये मिलिट्री अलायंस के रूप में देखने को मिलती है। अब इसी NATO का एक देश है जिसका नाम है Iceland. Iceland ने कहा है कि 1 अगस्त से Moscow के अंदर जितनी भी Iceland की Embassy है वो बंद कर दी जाएंगी, Embassy के सारे ऑपरेशन बंद कर दिए जाएंगे 1 अगस्त से Russia के अंदर। इन्होंने ये भी कहा कि इवन Russia भी अपनी एक्टिविटी चाहे तो Iceland के अंदर कम कर दे और चाहे तो खत्म कर दे।
इनका कहना है कि जब तक ये, कब तक ये खत्म रहेगी, मतलब कब तक ये Embassy के ऑपरेशन खत्म रहेंगे, तो इनका कहना है कि जब तक Russia के साथ में हमारे रिलेशन कमजोर रहेंगे। और Russia के साथ में रिलेशन क्यों कमजोर है, तो इनका कह, कहना है कि Russia की एग्रेसिवनेस के कारण Iceland के रिलेशन Russia के साथ में कमजोर है। भविष्य में ऐसा होता है कि Russia अपने तरीकों को बदल लेता है, तो ऐसी कंडीशन में Iceland जो है वो वापस से अपनी Embassy एक्टिविटी शुरू कर देगा। याद रखना, Embassy के ऑपरेशन बंद हुए हैं, डिप्लोमेटिक रिलेशन बंद नहीं हुए। मतलब Russia और Iceland के बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशन है, पर Embassy जो है वो ऑपरेट नहीं करेगी अभी Iceland के द्वारा Russia में। हो सकता है कि इसके रिटेलिएशन के अंदर भविष्य के अंदर Russia भी इसी तरीके का एक्शन जो है वो Iceland के खिलाफ ले। इस तरीके की चीजें जो है वो हम लोगों को देखने को मिल रही है, जिसके बाद में ukraine के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने यहां पर Iceland को thank you भी कहा। अब Iceland की Embassy Russia के अंदर कब से थी, तो Russia के अंदर जो Embassy है वो लगभग 1944 से Iceland की Russia में Embassy हुआ करती थी। 1951 से 53 के बीच में Embassy एक्टिविटी को सस्पेंड किया गया था। उसके बाद ये कभी भी ऐसा सस्पेंशन नहीं हुआ। रिसेंटली अब हम लोगों को देखने को मिल रहा है कि Russia के साथ में वापस से जो Embassy ऑपरेशन है वो Iceland ने सस्पेंड कर दिए हैं। तो ये चीजें हम लोगों को आज देखने को मिल रही है। दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो एस आर सी टेन कमेंट करना। अगर आप लोगों को Unacademy के ऊपर सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप लोग कोड यूज कर सकते हो एस आर सी टेन, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी। इवन pathfinder टीम के जितने भी कोर्सेज हैं इनके अंदर भी आप S R C ten code लगाओगे तो आपको डिस्काउंट मिलेंगे, साथ में मेरे द्वारा वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी। ये बेनिफिट केवल S R C ten code पे ही मिलेगा, तो जाओ सब्सक्राइब करो, एस आर सी टेन कोड का प्रयोग करो, ठीक है। सीसेट की बैचेस जो है वो शुरू हो चुकी हैं। अग्निपथ बैच के अंदर सीसेट इंक्लूडेड है, अलग से लेने की जरूरत नहीं है। पर कोई बच्चा ऐसा है उसको चाहिए कि नहीं मेरे को अग्निपथ बैच नहीं लेना, केवल सीसेट लेना, तो वो ले सकता है, उसके नजरों के सामने प्राइस भी दिखाई दे रहे होंगे। अग्निपथ बैच में टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड है, पर इन केस अगर आपको चाहिए कि वो टेस्ट सीरीज नहीं, मेरे को तो केवल अलग से टेस्ट सीरीज लेना है, कोर्स के अंदर इंक्लूडेड है, पर आपको चाहिए कि मेरे को कोर्स ही लेना, केवल टेस्ट सीरीज लेना है, तो आप वो भी ले सकते हो। हिंदी मीडियम वाले हो तो वो भी आप कर सकते हो, उसके प्राइसेस आपकी नजरों के सामने है। एस आर सी टेन कोड का यूज करने के बाद में आपको डिस्काउंट जो है वो अवेलेबल हो जाएंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। That's all from my side. जय हिंद, जय भारत।